कौन सा प्रिंसिपल? Huygens principle. अब ये हाइगेन नाम का एक साइंटिस्ट था, उसने ये बताया कि जब वेव फ्रंट ट्रेवल करता है या एक जगह से दूसरी जगह अगर वो पहुंचेगा तो किस तरीके से ट्रेवल करेगा, किस तरीके से एक वेव फ्रंट से नया वेव फ्रंट बनेगा, ये सारी चीज़ें उसने बताई। तो उसने दो लॉ बताए एक तरह से। Huygens principle में जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो ये है कि कोई भी वेव फ्रंट हो उसका हर एक पॉइंट, किसी भी वेव फ्रंट का हर एक पॉइंट एक सोर्स की तरह बिहेव करता है। जब नया वेव फ्रंट बनेगा तो जैसे मान लो कि एक लाइट का सोर्स है, उससे एक वेव फ्रंट बना। अब ये वेव फ्रंट जो बनेगा इस सोर्स से, इसी वेव फ्रंट से अगला वेव फ्रंट बनेगा, फिर उससे अगला वेव फ्रंट बनेगा और इस तरीके से ये आगे से आगे बढ़ता जाएगा। तो जब कोई भी वेव फ्रंट होता है, किसी भी वेव फ्रंट को ले लो, किसी भी वेव फ्रंट के ऊपर जितने भी पॉइंट्स होंगे वो नए वेव फ्रंट के लिए एक सोर्स की तरह बिहेव करेंगे और उन सारे पॉइंट से क्या होंगी, सेकेंडरी वेवलेट्स एमिट होंगी। ये कुछ टर्म्स हैं जो आपको याद करनी है। आपको देखो डायग्राम से बताता हूँ। मान लो कि ये लाइट का सोर्स है और उससे ये एक वेव फ्रंट बना। ये क्या है, लाइट का सोर्स है और इससे ये क्या बना, एक वेव फ्रंट बना। इस वेव फ्रंट का हर एक पॉइंट नए वेव फ्रंट के लिए एक सोर्स की तरह बिहेव करेगा। इस पर जितने भी पॉइंट्स हैं, इस पर जितने भी पॉइंट्स हैं, ये एक पॉइंट है, ये एक पॉइंट है, ऐसे इनफाइनाइट पॉइंट होंगे। ये मैं कुछ स्पेशल पॉइंट ले रहा हूँ दूर दूर ताकि थोड़ा क्लियर डायग्राम बने। बाकी इसमें कितने पॉइंट्स होंगे ऐसे, पूरी सरफेस के ऊपर जो वेव फ्रंट है वो स्फेरिकल है और उसके ऊपर जितने पॉइंट आप इमेजिन कर सकते हो हर एक पॉइंट क्या है, एक सोर्स है। किसके लिए, नए वेव फ्रंट के लिए, है ना, एक सोर्स की तरह बिहेव करेगा और सेकेंडरी वेवलेट्स एमिट करेगा। मैंने क्या बोला, सेकेंडरी वेवलेट्स। सेकेंडरी वेवलेट्स बोल, बोलते हैं छोटे वेव फ्रंट को। तो इस पॉइंट सोर्स से ये वेव फ्रंट बना। अब हम ये बोल रहे हैं कि इस वेव फ्रंट का हर एक पॉइंट ही एक सोर्स बन गया, तो सोर्स बन गया तो ये क्या करेगा, ये वापस से वेव फ्रंट एमिट करेगा। पॉइंट सोर्स से बनने वाला वेव फ्रंट कैसा होता है, स्फेरिकल। तो देखो इससे एक छोटे छोटे स्फेयर बनेंगे, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, सेकेंडरी वेवलेट्स। देखो जो वेव फ्रंट है जिससे नया वेव फ्रंट बनेगा उसको हम प्राइमरी मानेंगे और इससे जो बनेगा उसको क्या बोलेंगे, सेकेंडरी वेव फ्रंट। और ये क्या चीज़ है, ये ये है सेकेंडरी वेवलेट्स। क्या बोलते हैं इनको, हाँ ये नाम याद कर लेना, सेकेंडरी वेवलेट्स। तो ये सेकेंडरी वेवलेट्स यहाँ पे एमिट हो रही है। समझ में आया क्या स्टेटमेंट? पहला स्टेटमेंट क्या है कि कोई भी वेव फ्रंट हो, इंपॉर्टेंट है ध्यान से समझना, कोई भी वेव फ्रंट हो उसके ऊपर जितने भी पॉइंट्स हैं हर एक पॉइंट एक नए सोर्स की तरह बिहेव करेगा नेक्स्ट वेव फ्रंट के लिए।
ठीक है, एक सोर्स की तरह बिहेव करेगा और सेकेंडरी वेवलेट्स एमिट करेगा जो लाइट की स्पीड स्पीड से ऑल पॉसिबल डायरेक्शंस में ट्रेवल करेंगे। मतलब ये जो सेकेंडरी वेवलेट्स हैं, ऐसे नहीं कि यहाँ पे ऐसे प्रोड्यूस हो गई बस, ये आगे ट्रेवल करेंगी, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट ये बताएगा कि सेकेंडरी वेवलेट्स बनती हैं। फिर सेकंड स्टेटमेंट इसमें क्या है, सेकंड स्टेटमेंट ये बोलता है कि ये जो सेकेंडरी वेवलेट्स बनी है इनके ऊपर फॉरवर्ड डायरेक्शन में अगर आप एक टेंजेंशियल सरफेस ड्रॉ करो जो सबको टच करते हुए जाए, तो वो जो टेंजेंशियल सरफेस बनेगी वो नए वेव फ्रंट की शेप होगी। फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पे देखो, अब ये जो एक तरह से वेव फ्रंट है, इसके ऊपर ये जितने भी आपने सोर्स ड्रॉ किए हैं, अब ये इन सोर्स से लाइट बाहर जा रही होगी या अंदर आ रही होगी? ये ऐसे बाहर ही जाएगा, ये वेव फ्रंट किधर ट्रेवल करेगा? फॉरवर्ड डायरेक्शन कौन सी हो गई? ऐसे बाहर की तरफ जो डायरेक्शन होगी ना, ये वाली डायरेक्शन क्या है? फॉरवर्ड डायरेक्शन। इस डायरेक्शन में ये वेव फ्रंट ट्रेवल करेगा। तो फॉरवर्ड डायरेक्शन में जब मैं इन सारी की सारी सेकेंडरी वेवलेट्स के ऊपर एक टेंजेंशियल सरफेस ड्रॉ करूंगा, कॉमन टेंजेंशियल सरफेस जो सबको टच करते हुए जानी चाहिए, तो वो जो सरफेस बनेगी वो नए वेव फ्रंट की शेप को रिप्रेजेंट करेगी। जैसे देखो इन सबको टच करते हुए मैं एक सरफेस ड्रॉ कर रहा हूँ यहाँ पे, समझ में आया क्या ये? और ये क्या बन गया? ये नया वेव फ्रंट बन गया। ये था प्राइमरी वेव फ्रंट, अब जो बना उसको हम क्या बोलेंगे? सेकेंडरी। ये क्या चीज़ है गोल गोल? सेकेंडरी वेवलेट्स। बात समझ में आई क्या? ये सोर्स, ये प्राइमरी वेव फ्रंट, ये सेकेंडरी वेवलेट्स, इनके ऊपर कॉमन टेंजेंशियल सरफेस ड्रॉ करी तो क्या बन गया? तो क्या बना? सेकेंडरी वेव फ्रंट बना। समझ में आया ये? अब ये जो सेकेंडरी वेव फ्रंट बना, ये जो सेकेंडरी वेव फ्रंट बना, अब इससे जो अगला वेव फ्रंट बनेगा उसके लिए ये खुद क्या है? खुद के लिए, अब उसके लिए खुद प्राइमरी हो गया ये, और अब जो नया बनेगा वो सेकेंडरी हो जाएगा। फिर वापस वही थ्योरी रिपीट होगी कि इसके ऊपर जितने भी पॉइंट्स हैं सबके सब एक सोर्स की तरह बिहेव करेंगे, फिर सेकेंडरी वेवलेट्स एमिट होंगी, उन पर कॉमन टेंजेंशियल सरफेस ड्रॉ करोगे, वापस एक स्फेयर बनेगा, तो एक स्फेयर से अगला स्फेयर, अगला, मतलब इस तरीके से इनफाइनाइट तक ये एनर्जी ट्रांसमिट होती जाएगी। और एक चीज़ और देखो यहाँ पे, जो एनर्जी पहले इतने बड़े एरिया में थी वही एनर्जी अब, मतलब वेव फ्रंट की साइज बड़ी होगी ना, तो इतने बड़े एरिया पे फैल गई। और फिर जब ये वेव फ्रंट और बड़ा होगा तो ये एनर्जी और बड़े एरिया में फैलेगी। तो इससे क्या होगा, किसी एक पर्टिकुलर एरिया पे या किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे जो एनर्जी है वो धीरे धीरे कम होती जाएगी, क्योंकि वो डिस्ट्रीब्यूट हो रही है। पहले इतनी एनर्जी, मान लो ये पॉइंट थे दस, तो दस पॉइंट के पास ये एनर्जी थी। वेव फ्रंट के पास में क्या है, मतलब वेव फ्रंट क्या है, लाइट का जो वेव फ्रंट है वो एक एनर्जी का ही एक तरह से फॉर्म है, एक तरह से एनर्जी का ही फॉर्मेट है। और वो वेव फ्रंट जब इतना बड़ा होगा आगे जाके, तो वही एनर्जी अब बहुत सारे पॉइंट्स के बीच में डिस्ट्रीब्यूट होगी। जो दस पॉइंट्स के बीच बीच में थी वो अब पचास पॉइंट्स के बीच में पहुंच गई, फिर वो आगे जाएगा तो हंड्रेड पॉइंट्स के बीच में पहुंचेगी। तो इस तरीके से क्या होगा, वही एनर्जी बढ़ती रहती है, डिवाइड होती रहेगी। इसीलिए जब आप लाइट के सोर्स से दूर जाते हो तो जो वेव फ्रंट है, है ना, उसकी एनर्जी धीरे धीरे कम होती रहेगी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में, एक पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर। यहाँ पे एनर्जी थोड़ी ज़्यादा है, यहाँ पे कम, उसी वे, अगले वेव फ्रंट पे और थोड़ी कम होगी। तो लाइट की इंटेंसिटी भी आप क्या देखते हो कि लाइट के सोर्स से दूर जाने पे इंटेंसिटी कंटिन्यूसली कम होती जाती है, क्योंकि वो डिस्ट्रीब्यूट हो रही है, एनर्जी बड़े एरिया में फैलती जा रही है, इसलिए ऐसा होता है। तो ये वाली थ्योरी हम उसमें काम में लेंगे। तो ये तो मैंने बताया स्फेरिकल वेव फ्रंट के लिए। इसी थ्योरी को आप एक प्लेन वेव फ्रंट के लिए भी अप्लाई करके देख सकते हो। ये एक प्लेन वेव फ्रंट है और सामने से देख रहे हो इसलिए आपको ये लाइन जैसा दिख रहा है, बाकी एक्चुअल में कैसा है, प्लेन। इधर से देखोगे तो प्लेन दिखेगा, लेकिन सा-, आप साइड से देख रहे हो, साइड से देखोगे तो आपको सिर्फ ये लाइन दिख रही है। तो ये प्लेन वेव फ्रंट है, इस तरीके से आगे ट्रेवल कर रहा है। तो इसके ऊपर मैं क्या करूँगा, इस डायरेक्शन में ट्रेवल करेगा, तो इस पर जितने भी पॉइंट्स हैं उनको क्या मान लूँगा, सोर्स। इस पर जितने भी पॉइंट्स हैं वो सेकेंडरी वेवलेट्स एमिट करेंगे और एक सोर्स की तरह बिहेव करेंगे। सेकेंडरी वेवलेट्स कैसी होंगी, स्फेरिकल, क्योंकि पॉइंट सोर्स से बनने वाली जो बनने वाला जो वेव फ्रंट है वो कैसा होता है, स्फेरिकल होता है। तो इस तरीके से ये सेकेंडरी वेवलेट्स एमिट होंगी। और उसके बाद में क्या करना है, फॉरवर्ड डायरेक्शन में। फॉरवर्ड डायरेक्शन कौन सी है इसमें, ये वाली जो डायरेक्शन है इसको हम क्या बोलेंगे, फॉरवर्ड डायरेक्शन। तो फॉरवर्ड डायरेक्शन मतलब अगर वेव फ्रंट इस डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहा है तो फॉरवर्ड डायरेक्शन में कॉमन टेंजेंशियल सरफेस इसके ऊपर ड्रॉ करनी है। तो इन सारे स्फेयर को टच करने वाली जो सरफेस होगी ये क्या होगा, ये वेव फ्रंट की नई पोजीशन होगी। वेव फ्रंट इस पोजीशन पे आ जाएगा, फिर, फिर इससे आगे बढ़ेगा, फिर आगे बढ़ेगा, इस तरीके से वेव फ्रंट आगे से आगे बढ़ता जाएगा। समझ में आ रहा है क्या? ठीक है, थोड़ा इमेजिन करो, ये प्राइमरी वेव फ्रंट है, ये सेकेंडरी वेवलेट्स एमिट हो गई, ये बन गया नया वेव फ्रंट जिसको हम सेकेंडरी वेव फ्रंट बोलेंगे। और इससे अब जो अगला वेव फ्रंट बनेगा उसके लिए वापस से ये क्या बन जाएगा, खुद अब बन गया प्राइमरी, और उसके बाद में फिर सेकेंडरी बनेगा, फिर वो प्राइमरी बन जाएगा अगले वाले के लिए। इस तरीके से आगे बढ़ता रहेगा। समझ में आई? सिंपल एकदम।